नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरा यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। इसी साल जनवरी महीने की छः तारीख को मैंने एक वीडियो अपलोड किया था और उस वीडियो में मैंने बताया था कि इस साल यानी 2023 में अदरक की भाव बढ़ेगा। जैसा सोचा था वैसे ही हुआ। खेती भी कम लगाया किसानों ने। उसके बाद पिछले साल जो भारी वर्षा हुआ उसकी वजह से, फ्लड की वजह से आ, इंडिया का बहुत जगह में अदरक की खेत नष्ट भी हुआ। हमारे नॉर्थ ईस्ट में भी बहुत सारे खेत नष्ट हो गया। उसकी वजह से इस साल प्रोडक्शन बहुत कम हुआ, प्रोडक्शन बहुत कम हुआ और उसकी वजह से अभी धीरे धीरे जनवरी महीना से आज मार्च एंडिंग एंडिंग तक धीरे धीरे इसका रेट का भाव का जो ग्राफ है वो अप होते होते अभी बहुत ज़्यादा हो गया। जनवरी महीना में हमारे यहाँ यानी नॉर्थ ईस्ट अरुणाचल प्रदेश की जो माल है, हमारे यहाँ शांतिपुर जो मार्केट है वहाँ में आ, रेट इक्कीस बाईस यानी twenty one, twenty two, twenty three इसी में इसी बीच में एक रुपया कभी अप, एक रुपया कभी डाउन, दो रुपया कभी अप, दो रुपया कभी डाउन, ऐसे रेट चलते रहा। उसके बाद धीरे धीरे करके वो रेट बढ़ के आज इस पोजीशन में है हमारे यहाँ कि रेट तो बता रहा है, जो भी व्यापारी यहाँ से इंडिया की अलग अलग मंडियों में माल सप्लाई करते हैं या तो बांग्लादेश में सप्लाई करते हैं, तो सारा व्यापारी रेट तो बता रहा है अभी पचपन से पचपन रुपया से लेकर साठ रुपया तक का बीच में जो रेट बता रहा है, लेकिन उस रेट में अभी ज़्यादा माल का लेन देन नहीं हुआ है, क्योंकि हमारे यहाँ भी प्रोडक्शन कमी होने के कारण अभी खेत में माल बहुत कम है और जो भी है, जो भी थोड़ा बहुत माल जो भी किसानों के पास बचा हुआ है और वो सब माल जून जुलाई महीना में शायद किसान लोग निकालेगा और उस टाइम तक अभी का जो पोजीशन पोजीशन है बाज़ार का, अभी का पोजीशन के हिसाब से ऐसे भी ऑफ सीजन में जून जुलाई महीने में ऑल ओवर इंडिया में अदरक कमी होने के कारण रेट ऐसे भी हाई होता है और इस साल तो बहुत कम है, इसलिए मुझे लगता है कि आगे आने वाला जो महीने हैं उस टाइम पे बाज़ार का रेट जो होगा वो और तेज़ी होने का उम्मीद है। लेकिन रेट हम अभी नहीं बता सकते कि इतना कितना रेट होगा, लेकिन रेट कुछ और बढ़ने का उम्मीद तो है। तो मेरे दोस्तों, स्पेशली मैं किसान भाइयों को बोल रहा हूँ कि आप लोग पिछले साल जो मेहनत किया था तो उसकी मेहनत की वजह से आज आप लोगों को एक अच्छा भाव मिल रहा है और उससे आगे साल जो मेहनत किया था उसमें आप लोगों को मेहनत का पैसा नहीं मिला। तो ये अदरक का खेती हो या अदरक का बिजनेस, मैं कभी खेती भी करता हूँ अदरक का और छोटा मतलब ज़्यादा बड़ा काम नहीं करता हूँ, बिजनेस की बिजनेस भी थोड़ा कर लेता हूँ। लेकिन ये चीज़ हमने देखा है आज पंद्रह सोलह साल की जो एक्सपीरियंस अदरक का, अदरक से जुड़ा हुआ हूँ, तो इसका मेरा लाइफ में जो एक्सपीरियंस मैंने देखा है कि अदरक एक ऐसा खेती है, एक ऐसा व्यवसाय है, अगर इसमें लगे रहेगा तो उसको प्रॉफिट ज़रूर मिलेगा, क्योंकि इसको लगातार चार पाँच साल तक खेती हो या बिजनेस करना ही पड़ेगा। बिजनेस में भी बहुत लॉस होता है इस बिजनेस में। जैसे कि हम लोग कभी माल खरीद लेते हैं, कुछ माल दस दिन पंद्रह दिन बाद बाज़ार कुछ आप होगा ये सोच के कभी माल खरीद लेता हूँ, उसके बाद ना बाज़ार तेज़ी होता है ना आ, आगे जाके तेज़ी हो, होने वाला है। तो उस कंडीशन में हम लोग घाटा खा के कभी माल बेचना पड़ता है, बहुत बहुत घाटा खाया है। तो अभी वही मैं एक जो व्यापारी हो या किसान हो, सब लोगों को मैं एक सलाह भी देना चाहता हूँ कि कंटिन्यू करना पड़ेगा। जब कंटिन्यू करेगा तो इसमें जो लॉस होता है तो इसी बिजनेस से वो मेकअप भी होगा, इस खेती में जो लॉस होता है इसी खेती से ही वो मेकअप होगा। और इस साल अच्छा लगा adrak का जो तेज़ी आया, क्योंकि किसान भी कमाएगा इस साल और जो व्यापारी है वो लोग भी कमाएगा। और अभी जितना माल जिस जिसके पास जिस जिस एरिया में बचा हुआ है उसमें से तो इन फ्यूचर और भी अच्छा मुनाफा होगा ऐसा लग रहा है। जो भी हो, आ, किसानों को अच्छा पैसा मिलना चाहिए, व्यापारी को भी अच्छा प्रॉफिट ही होना चाहिए, क्योंकि इसमें वो लोग का इन्वेस्टमेंट होता है, उसके बाद एक टेंशन होता है। adrak का बिजनेस में बहुत टेंशन होता है, माल खरीदने के बाद टेंशन होता है कि भाव थोड़ा बहुत आएगा या नहीं। कच्चा कच्चा चीज़ का जो बिजनेस होता है उसमें ढेर सारा टेंशन होता है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ किसान भाइयों को इस साल अच्छा पैसा मिले और व्यापारी को भी उन लोगों का इसमें इन्वेस्टमेंट के हिसाब से अच्छा फ़ायदा मिले। और आप लोग हमेशा लगन के साथ इस काम में जुड़े रहे तो आप लोग को डेफिनेटली सक्सेसफुल मिलेगा। और वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा। और एक बात है कि जिन्होंने भी मेरे वीडियो को फर्स्ट टाइम देखा है उन लोगों को मेरी, मेरा एक रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो भी वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक कर दीजिएगा। मेरा वीडियो देख के यही थोड़ा आप लोगों को आइडिया लग सकता है, आप लोगों को आइडिया हो जाएगा। जो भी इस बिजनेस में या तो इस खेती में जुड़ा हुआ है उन लोगों को आइडिया लग जाएगा कि बाज़ार क्या होने वाला है, आगे जाके क्या होगा, उसका थोड़ा बहुत आइडिया आप लोगों को लग जाएगा। तो वीडियो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलता हूँ। धन्यवाद।